इमदाद खां वहाँ जाकर सितार और सुर्बाहार बजाने लगे सितार वादन में कई नई विध्यों का अन्वेशन किया और बनारस की तबला पखावच की लैकारी को अपने बाज में समनवित किया एक ही परदे पर सातों सोरों को निकालने पर प्रबलता देने लगे एक बार कलकत्ता के राजा सर जोदिंद्र मोहन डैगोर बनारस पधारे इमदाद खां का सितार सुनकर वे बहुत प्रभावित हुए और उन्हें अपने साथ कलकत्ता ले गए वहाँ उन्होंने इमदाद खां को पून राजा आश्रे दिया इमदाद खां संगीत साधना करते समय किसी प्रकार का अवरोध पसंद नहीं करते थे एक बार अभ्यास करते समय उनकी स्तरी की तब्यत इतनी खराब हो गई थी कि वे मर गई किन्तु उन्होंने अपना अभ्यास समय के पूर्व बंद नहीं किया इमदाद खां के दो पुत्र हुए इनायत खां और वाहित खां इनायत खां के पुत्र उस्ताद विलायत खां थे जिन्होंने सितारवादन में अपना एक विशिष्ट इस्थान बना रखा था बंगाली जन्ता इमदाद खां के सितारवाधन से बड़ी प्रभावित थी महराजा टैगोर की मृत्तिव के बाद इमदाद खां सपरिवार ताराप्रसाद घोश के आ रहेने लगे कुछ दिनों बाद वे इंदौर रियासत में नियुक्त हो गए और जीवन परियंत वहीं रहे इमदाद खां की मृत्तिव भादतर वर्ष की अवस्था में सन 1920 में इंदौर में हुई